खून से भीगा हुआ गीला वस्त्र जहां प्रसाद स्वरूप दिया जाता है और एक इतना चमत्कारी वस्त्र जिसको आप अपने घर में रख लें तो सभी प्रकार की समस्याओं से निदान मिल जाता है, जिसके आगे आपके ऊपर किया कराया तंत्र मंत्र वशीकरण कुछ भी मायने नहीं रखता, जिसको पाकर आप अपने व्यापार में, नौकरी और प्रमोशन में, यहाँ तक कि अगर आपको परीक्षा में अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होना है तो भी यह चमत्कारी वस्त्र आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। घर में किसी भी प्रकार का कलह हो या जादू टोना या कोई भी तांत्रिक अभिक्रिया जिसके कारण आपका जीना दूभर हो गया है, तो माँ का यह चमत्कारी वस्त्र आपको सभी परेशानियों से मुक्ति दिलाएगा। यह माँ कामाख्या का चमत्कारी वस्त्र है। विश्व के सभी तांत्रिकों, मांत्रिकों एवं सिद्ध पुरुषों के लिए वर्ष में एक बार पड़ने वाला अंबुबाचि योग पर्व वस्तुतः एक वरदान से कम नहीं है। जब तंत्र की बात चलती है तो माँ कामाख्या सबसे सर्वोपरि देवी के रूप में जानी जाती हैं, जो तंत्र जगत की अधिष्ठात्री देवी हैं। जी हाँ, माता की पूजा अलग अलग कार्यों के लिए लोग करते हैं। असम की राजधानी दिसपुर के पास गुवाहाटी से आठ किलोमीटर की दूरी पर नीलांचल पर्वत पर माँ कामाख्या विराजमान है। जी हाँ, यह मंदिर शक्ति की देवी सती का मंदिर है। यह मंदिर एक पहाड़ी पर बना हुआ है व इसका महत्व तांत्रिक महत्व है। पौराणिक कथाओं के अनुसार जब माँ भगवती सती हुई थी तो उनके शव के इक्यावन टुकड़े जहाँ जहाँ भी गिरे वहाँ पर देवी के शक्तिपीठ बन गए। इन सती के इक्यावन शक्तिपीठों में नीलांचल की पहाड़ी पर माँ का योनि भाग गिरा था, जिसके कारण यह कामाख्या शक्तिपीठ बन गया। यहाँ पर माँ की कोई मूर्ति नहीं है, केवल एक योनिकुंड की पूजा होती है जो सदैव फूलों से ढका हुआ होता है। लेकिन वर्ष में एक बार जून माह में यह योनिकुंड से पवित्र जल धारा के स्थान पर रक्त की धारा बहती है। जी हाँ, एक बार साल में जब माँ भगवती रजस्वला होती हैं तो इसी योनिकुंड से पवित्र रक्त की धारा बहती है, जिसका बहुत ही जोर शोर से उत्सव के रूप में माँ भगवती का एक अंबुबाची मेला लगता है। इस अंबुबाची मेले में भाग लेने के लिए देश से करोड़ों साधु, सन्यासी, अघोरी, तांत्रिक पहुंचते हैं। वहां पर जब माँ भगवती रजस्वला होती हैं तो मंदिर के पाट स्वतः ही बंद हो जाते हैं और उस पवित्र कुंड पर एक सफ़ेद वस्त्र बिछा दिया जाता है। उसके बाद जब चौथे दिन मंदिर के पाट खोले जाते हैं तो वही वस्त्र खून से भीगा हुआ मिलता है। जी हाँ, माँ की कृपा से यह रक्त से भीगा हुआ टुकड़ा उन साधुओं को, उन भक्तों को, साधकों को दिया जाता है जो उस अंबुबाची पर्व में तीन दिनों तक माँ का उत्सव मना रहे होते हैं।
एक लंबी कतार में लगने के बाद यह अंबुबाची वस्त्र भक्तों को छोटे छोटे टुकड़ों के स्वरूप में बांट दिया जाता है। इतना चमत्कारी और पवित्र यह वस्त्र होता है, जिस भी साधक को, भक्त को यह मिलता है, उसके सोए भाग्य जग जाते हैं। उसके पास जीवन में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं रहती है। माँ की कृपा से उसके घर में अन्न धन के भंडार भर जाते हैं। सभी समस्याएं जैसे छूमंतर हो जाती हैं। इतना पवित्र और चमत्कारी यह वस्त्र है जिसको पाने के लिए देश से करोड़ों साधु, सन्यासी और अघोरी तांत्रिक पहुंचते हैं और अपनी साधना को संपूर्ण करते हैं। पुराणों के अनुसार सतयुग में यह पर्व 16 वर्ष में एक बार आता था, द्वापर में 12 वर्ष में एक बार, त्रेता युग में 7 वर्ष में एक बार तथा कलयुग में यह जून के माह में प्रतिवर्ष मनाए जाने वाला पवित्र त्योहार है जो माँ भगवती कामाख्या को समर्पित है। माँ कामाख्या के इस अंबुबाची पर्व को और भी ज़्यादा रहस्यमयी बनाने वाली है यह ब्रह्मपुत्र नदी। जी हाँ, जब माँ कामाख्या रजस्वला होती हैं, तीन दिनों के लिए इस ब्रह्मपुत्र नदी का जल लाल हो जाता है, जिसको देखने के लिए अनेक देश के कोने-कोने से, यहाँ तक कि विदेशों से भी लोग आते हैं और माँ कामाख्या के इस चमत्कार को देखते ही रह जाते हैं। देवी के रजस्वला होने के समय में ब्रह्मपुत्र नदी में जो बोना और इसमें नहाना धोना सभी प्रकार से वर्जित माना जाता है। अंबुबाची पर्व के दौरान माँ भगवती के गर्भगृह के कपाट स्वतः ही बंद हो जाते हैं और उनका दर्शन भी निषेध हो जाता है। इस पर्व की महत्ता का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि पूरे विश्व से इस पर्व में तंत्र मंत्र साधना हेतु सभी प्रकार की सिद्धियां एवं मंत्रों के उच्चारण हेतु उच्च कोटियों के तांत्रिकों, मांत्रिकों, अघोरियों का बड़ा जमघट लगा रहता है। तीन दिनों के उपरांत माँ भगवती की रजस्वला समाप्ति पर उनकी विशेष पूजा एवं साधना की जाती है। माँ कामाख्या के बारे में किंवदंती है कि घमंड में चूर असुर राज नरकासुर एक दिन माँ भगवती कामाख्या को अपनी पत्नी के रूप में पाने का दुराग्रह कर बैठा था। कामाख्या महामाया ने नरकासुर की मृत्यु को निकट मानकर उससे कहा कि यदि तुम इसी रात में नील पर्वत पर चारों तरफ पत्थरों के चार सोपान पथों का निर्माण कर दो एवं कामाख्या मंदिर के साथ एक विश्राम गृह बनवा दो तो मैं तुम्हारी इच्छा अनुसार पत्नी बन जाऊंगी, और यदि तुम ऐसा न कर पाए तो तुम्हारी मृत्यु निश्चित है। गर्व में चूर असुर ने पंथों के चारों सोपान प्रभात होने से पूर्व पूर्ण कर दिए और विश्राम कक्ष का निर्माण भी कर ही रहा था कि महामाया के एक मायावी कुक्कुट मुर्गे द्वारा रात्रि समाप्ति की सूचना दी गई।
जिससे नरकासुर ने क्रोधित होकर मुर्गे का पीछा किया और ब्रह्मपुत्र के दूसरे छोर पर जाकर उसका वध कर डाला। यह स्थान आज भी कुक्कुटा चक्की के नाम से विख्यात है। बाद में माँ भगवती की माया से भगवान विष्णु ने नरकासुर असुर का वध कर दिया। नरकासुर की मृत्यु के बाद उसका पुत्र भगदत्त कामरूप का राजा बना। भगदत्त का वंश लुप्त हो जाने से कामरूप राज्य छोटे छोटे भागों में बट गया और सामंत राजा कामरूप पर अपना शासन करने लगा। नरकासुर के नीच कार्यों के बाद एवं विशिष्ट मुनि के अभिशाप से देवी अप्रकट हो गई थी और कामदेव द्वारा प्रतिष्ठित कामाख्या मंदिर ध्वंस प्राय हो गया था। आद्य शक्ति महाभैरवी कामाख्या के दर्शन से पूर्व महाभैरव उमानंद, जो कि गुवाहाटी शहर के निकट ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य भाग में टापू के ऊपर स्थित हैं, का दर्शन करना अनिवार्य है। यह एक प्राकृतिक शैल द्वीप है जो तंत्र का सर्वोच्च सिद्ध सती का शक्तिपीठ है। इस टापू को मध्यांचल पर्वत के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहीं पर समाधिस्थ सदाशिव को कामदेव ने कामबाण मारकर आहत किया था और समाधि से जागृत होने पर सदाशिव ने उसे भस्म कर दिया। भगवती के महातीर्थ योनि मुद्रा नीलांचल पर्वत पर ही कामदेव को पुनः जीवन दान मिला। कामदेव को रूप मिलने के कारण इस क्षेत्र को कामरूप के नाम से भी जाना जाने लगा। सती स्वरूपिणी आद्यशक्ति महाभैरवी कामाख्या तीर्थ विश्व का सर्वोच्च कौमारी तीर्थ भी माना जाता है, इसलिए इस शक्तिपीठ में कौमारी पूजा अनुष्ठान का भी अत्यंत महत्व है। यद्यपि आद्यशक्ति की प्रतीक सभी कुल व वर्ण की कुमारियाँ शक्ति कामाख्या कुमारी रूप में सदा विराजमान हैं। इस क्षेत्र में सभी वर्ण व जातियों की कुमारियाँ वंदनीय हैं, पूजनीय हैं। वर्ण जाति का भेद करने पर साधक की सिद्धियाँ नष्ट हो जाती हैं। शास्त्रों में वर्णित है कि ऐसा करने पर इंद्र तुल्य शक्तिशाली देव को भी अपने पद से वंचित होना पड़ा था। ठीक जैसे उत्तर भारत में कुंभ महापर्व का महत्व माना जाता है, ठीक उसी प्रकार उससे भी श्रेष्ठ एवं आद्य शक्ति के अंबुबाची पर्व का महत्व है। इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार की दिव्य अलौकिक शक्तियों का अर्जन तंत्र मंत्र में पारंगत साधक अपनी अपनी मंत्र शक्तियों का पुरस्चरण अनुष्ठान कर स्थिर रखते हैं। इस महापर्व में सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि विशेष रूप से विदेशों से भी भक्तगण आते हैं। बांग्लादेश, तिब्बत और अफ्रीका जैसे देशों के तंत्र साधक यहाँ आकर अपनी साधना के सर्वोच्च शिखर को प्राप्त करते हैं। अंबुबाची पर्व के दौरान जो भी साधक हैं उनकी अलग अलग प्रकार की जो साधनाएं हैं उसमें माँ की शक्ति को आप महसूस भी कर सकते हैं और साक्षात देख भी सकते हैं।
इस प्रकार का अनुभव आसानी से हर एक इंसान कर सकता है कि माँ शक्ति उनके सामने साक्षात विराजमान है। यह एक ऐसा समय है जब हम बहुत ही करीब से अघोरियों को, तांत्रिकों को देख सकते हैं जो अपनी भिन्न भिन्न प्रकार की साधनाओं में लीन रहते हैं। ये समय मनोकामना पूर्ति के लिए विशेष माना जाता है। जब मंदिर के पट खुलते हैं तो भक्तों को प्रसाद के स्वरूप में लाल रंग का खून से भीगा हुआ वस्त्र दिया जाता है, जो कि माता के रजोधर्म का प्रतीक होता है। एक चमत्कारी बात जो दिखती है वो ये कि मंदिर के पट बंद करने से पहले सूती कपड़ा माता की योनि पर रखा जाता है और जब पट खोला जाता है तो पूरा कपड़ा लाल द्रव्य से सना मिलता है। यही बताता है कि यहाँ पर कोई तो शक्ति है जो भक्तों की मनोकामना पूर्ण करती है। इसलिए इस समय में माँ कामाख्या के दर्शन और साधना से अति उत्तम फल की प्राप्ति संभव है। जो भी भक्त, जो भी साधक जिनको किसी विशेष मनोकामना की पूर्ति करनी है, जो शक्ति चाहते हैं, जिनके ऊपर बाधाओं का साया मंडराता रहता है, किसी के किया कराया तांत्रिक क्रिया, वशीकरण इत्यादि, किसी का व्यापार जो बांध दिया जाता है, वह चारों तरफ से हारे हुए इंसान माँ कामाख्या के दरबार में जाकर अपनी हर एक समस्या का समाधान कर सकते हैं। इसीलिए चारों तरफ से हारे हुए इंसान को माँ कामाख्या के इस चमत्कारी मंदिर के अवश्य दर्शन करने चाहिए और इस अनुपम और सभी संकटों को हरने वाले दिव्य प्रसाद जो अंबुबाची वस्त्र कहलाता है उसे भी जरूर ग्रहण करना चाहिए। इस चमत्कारी अंबुबाची वस्त्र को आप तिजोरी में रख सकते हैं। गहने पैसे रखने के स्थान पर आप इसे पवित्रता के साथ रखें। समय समय पर धूप दीप दिखाते रहें। यदि आप इसे ताबीज़ बनाकर पहनते हैं तो यह सभी प्रकार की काली शक्तियों और जादू टोनों से आपकी रक्षा करेगा। यदि आप किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए जा रहे हैं तो इस पवित्र और चमत्कारी वस्त्र को आप अपने साथ लेकर जाएं और फिर इसका चमत्कार देखें। माँ कामाख्या की इस दिव्य और चमत्कारी वस्त्र के जितने लाभ आपको गिनाए जाएं उतने कम हैं। बस सिर्फ आप इतना ही समझ लीजिए कि यह चमत्कारी और दिव्य वस्त्र जिस भी इंसान को मिलता है उसके सोए भाग्य जग जाते हैं, उसके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी कमी नहीं रहती। माँ कामाख्या के अंबुबाची वस्त्र के विषय में दी गई जानकारियाँ आपको कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताएं। वीडियो ज़रूर आपको पसंद आया होगा तो लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपके सुझाव हमारे लिए अनमोल हैं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल को आप सभी बहुत अच्छे से सपोर्ट कर रहे हैं, इसके लिए आपका मैं फिर से धन्यवाद कहूँगी। आगे भी हमारे साथ इसी प्रकार बने रहिए। कमेंट सेक्शन में जय माँ कामाख्या लिखना ना भूलें, क्योंकि वह जगत जननी जगदम्बा सभी की मनोकामनाएं पूर्ण करती हैं। इसी मंगल कामना के साथ जय माँ कामाख्या।